अस्पताल में इलाज के लिए आए नागरिक के चेहरे पर दर्द होता है, लेकिन इलाज के बाद जब वो वापस जाएगा तो उसके चेहरे पर खुशी और संतुष्टि दिखेगी। ऐसी आशा के साथ वह स्वास्थ्य केंद्र में काम करेगा। ऐसी आशा राज्य के वन, सांस्कृतिक कार्य और मत्स्य पालन मंत्री तथा जिले के पालक मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने व्यक्त की। वो राजौली मूल में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और गिलबिली बल्लारपुर में आरोग्यवर्धिनी उपकेंद्र के उद्घाटन समारोह के अवसर पर बोल रहे थे।
कलेक्टर विनय गौड़ा, भाजपा जिला अध्यक्ष हरीश शर्मा, भाजपा महानगर अध्यक्ष राहुल पावड़े, पूर्व जिला परिषद अध्यक्ष देवराव भोंगले, संताताई गुरनुले, मुख्य कार्यकारी अधिकारी विवेक जॉनसन, उप विभागीय अधिकारी विशाल कुमार मिश्रा, तहसीलदार रविंद्र होली, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर राजकुमार गहलोत, जिला शल्य चिकित्सक डॉक्टर महादेव चिंचोले, अतिरिक्त जिला स्वास्थ्य अधिकारी आविष्कार खंडारे, तालुका स्वास्थ्य अधिकारी राजोली के सरपंच जितेंद्र लोटाने, अलका अतराम, नामदेव दाहुले, आनंदराव पाटिल ठिकरे, चंदूभाऊ मारगोनवार, जयश्री वालकेवार आदि मुख्य रूप से उपस्थित थे। संरक्षण मंत्री मुनगंटीवार ने कहा कि कुछ साल पहले जब उन्होंने इस स्वास्थ्य केंद्र का दौरा किया तो उन्होंने देखा कि डॉक्टर बारिश में छाता लेकर मरीजों की जांच कर रहे थे। उसी समय स्वास्थ्य केंद्र को बनाने का निर्णय लिया गया। इस स्वास्थ्य केंद्र के निर्माण में कई कठिनाइयां आईं, जमीन का सवाल था। हालांकि इस प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को जल्द पूरा करने की इच्छा थी। आज राजौली में एक अद्भुत अत्याधुनिक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है। संरक्षण मंत्री मुनगंटीवार ने आगे कहा कि जिले में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र एक मंदिर होना चाहिए जो गरीबों के स्वास्थ्य का ख्याल रखता है। मैं हमेशा इस बात पर जोर देता हूं कि जिले में स्वास्थ्य सेवाएं मजबूत होनी चाहिए। राजौली और कैबिनेट की बैठक में विशेष मामले के रूप में धन की उपलब्धता के मनोरा, कलमना, तड़ाली, बैम्बल, जिबगांव, नंदफाटा, भांगराम, तलौदी, विरूर स्टेशन, शेगांव, नन्होरी, उमरी पोतदार, गंगलवाड़ी, शेगांव और सावरी में 16 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को मंजूरी दी गई। जिले में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र ग्रामीण अस्पतालों की तरह है। पोंभुर्णा में ग्रामीण अस्पताल पूरा हो चुका है और रोगी देखभाल के लिए चालू है। घुग्घुस में ग्रामीण अस्पताल के लिए विशेष व्यवस्था कर इस अस्पताल का निर्माण अंतिम चरण में है। उन्होंने ये भी कहा कि जिप्ती में ग्रामीण अस्पताल का कार्य प्रगति पर है। जिले में एक आधुनिक और सुसज्जित मेडिकल कॉलेज और अस्पताल खड़ा है। चंद्रपुर का मेडिकल कॉलेज देश के 22 एम्स अस्पतालों के बराबर होगा। इस मेडिकल कॉलेज में 3 टेस्ला एमआरआई मशीन खरीदने के लिए शिरडी संस्थान ने 8 करोड़ रुपए का फंड उपलब्ध कराया, जबकि खनिज विकास निधि से 7 करोड़ 50 लाख रुपए दिए गए और चंद्रपुर के मेडिकल कॉलेज में 14 करोड़ 50 लाख रुपए की एमआरआई मशीन लगाई जा रही है। इस मेडिकल कॉलेज में फिजियोथेरेपी यूनिट को सुसज्जित किया जा रहा है। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।